नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों बहुत लोग ऐसे कमेंट कर रहे हैं कि Bank Account में मोबाइल नंबर को Link किए हैं तो फिर हम कैसे पता कर सकते हैं कि मेरा Bank Account में मोबाइल नंबर Link हुआ या नहीं हुआ है, Link हुआ तो कौन सा मोबाइल नंबर Link हुआ है। और दोस्तों बहुत लोग ऐसे भी कमेंट कर रहे हैं कि Bank Account में ऑनलाइन मोबाइल नंबर को हम किस प्रकार से Link कर सकते हैं। और दोस्तों और भी लोग जो है कि ऐसे कमेंट कर रहे हैं कि Bank Account में आधार NPCI online link किस प्रकार से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं, इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप Bank Account में मोबाइल नंबर को Link किए हैं तो कैसे आप पता कर सकते हैं कि मेरा Bank Account में मोबाइल नंबर Link हुआ है या नहीं हुआ है। चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और ब्राउज़र में टाइप करना है PFMS। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है PFMS, इस लिंक पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है नो your payments, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों इस बॉक्स में अपना बैंक का नेम को सिलेक्ट करना होगा। जिस बैंक का आप मतलब में मोबाइल नंबर को Link किए हैं उस बैंक का नाम यहाँ पे टाइप करना होगा। तो चलिए हम इस प्रकार से टाइप करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इस बॉक्स में अकाउंट नंबर को फिलअप कर देना है। इस बॉक्स में कंफर्म अकाउंट नंबर को फिलअप कर देना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। Send OTP on registered mobile number के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों बैंक के साथ जो मोबाइल नंबर Link होगा तो दोस्तों उस नंबर पर एक OTP को सेंड किया जाएगा और दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर भी देखने के लिए मिल जाएगा। यही मोबाइल नंबर आपके बैंक के साथ Link है। दोस्तों अगर बैंक के साथ मोबाइल नंबर Link होगा तो दोस्तों OTP यहाँ पे सेंड किया जाएगा और मोबाइल नंबर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और दोस्तों अगर मोबाइल नंबर Link नहीं होगा तो दोस्तों यहाँ पे नोट रिकॉर्ड फोन देखने के लिए मिलेगा। तो आप समझ जाइए कि मेरा Bank Account में मोबाइल नंबर Link नहीं हुआ है। और दोस्तों यहाँ से आप किसी भी बैंक का आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि बहुत लोग ऐसे कमेंट कर रहे थे कि Bank_Account में ऑनलाइन घर बैठे हम मोबाइल नंबर को किस प्रकार से Link कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्लियर कर देते हैं कि आप घर बैठे ऑनलाइन मोबाइल नंबर को Link नहीं कर सकते। Link करने के लिए दोस्तों सबसे पहले अपना हेड ब्रांच में जाना होगा और वहाँ पे एक मोबाइल नंबर Link करने का एक फॉर्म दिया जाएगा और वो फॉर्म फिलअप करके आपको सबमिट करना होगा। तब जो जाकर दोस्तों 12 से 24 घंटा में मोबाइल नंबर Link हो जाता है। और दोस्तों अगर आप घर बैठे Bank_Account में मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों घर बैठे आप चेंज कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपके पास नेट बैंकिंग होना ज़रूरी है और जो पहले से मोबाइल नंबर Link है Bank_Account में वो मोबाइल नंबर चालू होना ज़रूरी है। तब दोस्तों आप घर बैठे Bank_Account में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि बहुत लोग ऐसे भी कमेंट कर रहे थे कि अपना Bank_Account में खुद से घर बैठे ऑनलाइन आधार NPCI को हम किस प्रकार से Link कर सकते हैं। इस प्रकार के बहुत लोग भी कमेंट कर रहे थे। तो दोस्तों Link करने से पहले सबसे पहले हम चेक करने के लिए बतला देते हैं कि चेक कैसे आप कर सकते हैं कि मेरा Bank_Account में आधार NPCI link है या नहीं है। तो दोस्तों चेक करने के लिए दोस्तों ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाता है। इस प्रकार से नीचे चले आना है और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है आधार सर्विस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है check Aadhaar bank linking status, इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। चेक करने के लिए दोस्तों आधार नंबर से वर्चुअल आईडी से चेक कर सकते हैं। तो चलिए आधार नंबर से हम चेक करते हैं। तो इस बॉक्स में आधार नंबर को फिलअप कर देना, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना, सेंड OTP के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर Link है उस नंबर पर एक OTP को सेंड किया गया है। उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है, इस बॉक्स में OTP को फिलअप कर देना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से स्टेटस ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे बैंक का नाम देखने के लिए मिल जाता है। यही बैंक में आपका आधार NPCI link है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपका बैंक में आधार NPCI link नहीं है तो फिर आप कैसे Link कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले बैक हो जाना है और दोस्तों ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है NPCI link. इस प्रकार से टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है कस्टमर्स NPCI, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से नीचे चले आना है और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है आधार सीडिंग प्रोसेस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों क्लिक here to view के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के एक फॉर्म यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, इस फॉर्म को लास्ट वाले फॉर्म को प्रिंट निकलवा लेना है और इस फॉर्म को सबसे पहले फिलअप करना होगा। जो भी डिटेल्स यहाँ पूछा जा रहा है वो चीज़ को आपको फिलअप कर लेना है, या फिर दोस्तों अपना डायरेक्ट जो ब्रांच है उस ब्रांच में चले जाना, वहाँ पे भी आपको एक फॉर्म मिल जाता है। उस फॉर्म को फिलअप करके, यानी ऐसा ही आपको फॉर्म दिया जाएगा, फॉर्म को फिलअप करके दोस्तों वहाँ पे सबमिट करना होगा हेड ब्रांच में। और दोस्तों आपको बोलना होगा कि मेरा Bank Account में आधार NPCI link करना है, तो दोस्तों फिर आपको लिंक वहाँ पे कर दिया जाएगा। उसके लिए दोस्तों आपको वेट करना होगा, 12 से 24 घंटा तक वेट करना होगा। किसी किसी का 48 घंटा भी लग जाता है। 48 घंटा के अंदर जो है कि Bank Account में आधार NPCI link हो जाता है। दोस्तों बहुत लोग जो कि ये भी कमेंट जो कर रहे थे कि ऑनलाइन लिंक कर सकते हैं घर बैठे या नहीं, तो दोस्तों घर बैठे आप नहीं कर सकते, उसके लिए आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।